Hello friend, welcome back to Study Wire YouTube channel. और आज के इस हम लेक्चर में डिस्कस करने जा रहे हैं, लेक्चर नंबर थर्ड है अपना ये, और सॉरी फोर्थ नंबर का लेक्चर है। और इसमें आज हम जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चंस जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे हमारे एग्जाम पर्पस से। और क्या होगा यार कि जो भी ये लेक्चर देख रहा है, लेक्चर नंबर जो फोर्थ है हमारा, तो जिन लोगों ने अभी पिछले थर्ड तीन लेक्चर नहीं देखे तो आप उन्हें देख लीजिए, क्योंकि यार जब तक आप ये पूरे पिछले तीन लेक्चर नहीं देखोगे ना, आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता होंगे, और कॉन्सेप्ट नहीं पता होंगे तो लेक्चर नंबर फोर्थ जो हम ये पढ़ रहे हैं ये नहीं बनेगा, अगला पांचवा भी नहीं बनेगा, फिर उसके बाद जो त्रिभुज हम पढ़ रहे होंगे वो भी नहीं बनेंगे। तो कोशिश करिए कि बैक टू बैक सारे लेक्चर देखिए, ठीक है। थोड़ा हो सके तो आप स्पीड बढ़ा लीजिएगा, ज़्यादा बेटर होगा यदि आपको ये सारी चीज़ें आती है तो। और कोशिश करिए यार कि हम मैथ्स का पूरा सिलेबस करा रहे हैं तो आप ये पूरे के पूरे लेक्चर देखें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हम कल से ही मैथ्स की पेडागॉजी भी स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैथ्स का पूरा पूरा सिलेबस आपको इस चैनल पे मिलेगा। यदि आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और यदि आप हमारे कंटिन्यू स्टूडेंट हैं तो क्या करिए यार, आपकी जब मैं इतनी मेहनत कर ही रहा हूँ तो आप कम से कम वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। थोड़ा व्यू बढ़ेंगे तो थोड़ा सा मेरा मोटिवेशन बढ़ जाएगा, और अच्छे क्वेश्चंस तो वैसे मैं ला ही रहा हूँ, हो सके तो हम लाइव क्लास भी स्टार्ट कर सकते हैं बहुत ही जल्दी। बस आपके थोड़े सपोर्ट की जरूरत है कि आप इसे लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, ठीक है, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आइए लेक्चर स्टार्ट करते हैं, परंतु फिर भी पिछले जिनने तीन लेक्चर नहीं देखे आप उन्हें जरूर देख लीजिए, तो ज़्यादा बेटर होगा और चीज़ें भी आपको बहुत अच्छे से और ज़्यादा समझ में आएगी। तो यार सबसे पहला क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो कुछ इस प्रकार से कोई क्वेश्चन है, समझिएगा, और आप अगर पेन कॉपी लेके सॉल्व करने बैठ सकते हैं तो ज़्यादा बेटर होगा कि ये क्वेश्चन दे रखा है हमें। सपोज ये पॉइंट ओ हो जाएगा, ये पॉइंट ए मान लेते हैं, ये पॉइंट बी मान लेते हैं। आपको यहाँ दे रखा है कि ये वाला जो एंगल है, ठीक है, ये वाला एंगल जिसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है x degree equal to question mark, और अगली कंडीशन ये दे रखी है कि ये वाला जो एंगल है पूरा का पूरा ये दे रखा है 320 डिग्री, ठीक है, कितना 320 डिग्री। अगर हमें यहाँ कुछ थ्योरेटिकल बात करें तो ऐसा बी ओ ए बराबर से 320 डिग्री दे रखा है और वैल्यू निकालनी है बी ओ ए बराबर से क्वेश्चन मार्क, जहां पर आपको एक्स लिखा दिख रहा होगा। तो करिए क्या यार, आप पहले वीडियो पॉज कर लीजिए, उसके बाद अगर सॉल्व करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो I hope आपने सॉल्व कर लिया होगा। तो हमने जितने कॉन्सेप्ट पढ़े उस कॉन्सेप्ट के अनुसार हमने कुछ इस प्रकार से पढ़ा है कि पूरा का पूरा एक सर्कल जब बने तो ये कितने डिग्री का बनता है, 360 डिग्री का, ठीक है। कहीं पर भी सर्कल कंप्लीट हो तो आप अगर यहाँ ध्यान से देखेंगे तो पूरा का पूरा एक सर्कल कंप्लीट हो रहा होगा, ठीक है। ये जब पूरा एक सर्कल कंप्लीट हो रहा है तो हम ये बोल सकते हैं कि 320 प्लस एक्स को अगर हम जोड़ दें तो उन पूरों की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 360 डिग्री। तो यार 320 डिग्री plus x degree, इनका टोटल हो जाएगा कितना, 360 डिग्री हो जाएगा। अब हम यार ये प्लस की वैल्यू है इधर, तो प्लस की वैल्यू जाएगी तो जाएगी किसमें, माइनस में। तो हम ये बोल सकते हैं कि x degree, ठीक है, x degree बराबर से 360 डिग्री माइनस 320 डिग्री। अब 360 में से जब 320 घटाओगे तो बचेगा कितना, 40 डिग्री बचेगा। तो हम ये बोल सकते हैं यार x की वैल्यू पूछी थी और x की वैल्यू कितनी आ गई, 40। I hope आप लोगों ने भी 40 ही डिग्री आंसर लाया होगा। सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं और कोशिश करिए कि यार हर क्वेश्चन आप जरूर सॉल्व करें, अच्छा होगा और नोट्स बना रहे होंगे तो और बेटर होगा, पेपर में आप डायरेक्टली रिवाइज कर सकते हैं। और यदि नोट्स नहीं बना रहे तो अभी इसे दो बार देख लीजिए हर लेक्चर को और एग्जाम टाइम पे एक बार रिवीजन कर लेना और अच्छा हो जाएगा कि आपको सारी चीजें याद हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number second. Question number second कुछ इस प्रकार से दे रखा है कि सपोज एक कोई ये रेखा हो गई, ठीक है, ये एक रेखा हो गई है और इस रेखा में अगर हम बात करें तो एक और ये रेखा हो गई, ठीक है। यहाँ पर आपको ये चीजें दे रखी है, इस पॉइंट का नाम ए मान लेते हैं, इस पॉइंट का नाम दे रखा है बी और इस पॉइंट का मान सी दे रखा है और यहाँ पर इसकी वैल्यू हम मान लेते हैं, यहाँ पे आपको x दिया है x degree और ये वैल्यू इधर दे रखी है y degree, ठीक है। उसके बाद आपको एक चीज और दे रखी है यहाँ की x की वैल्यू यदि 75 डिग्री हो तो y का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है कि ये रेखा हो गई एक सीधी रेखा कौन सी, BC और A से एक ये है, ये x degree का कोण है और ये y degree का कोण है। यदि x degree की वैल्यू 75 है तो y degree का मान बताइए। तो यार एक कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था कि जब कोई एक सरल रेखा हो और कोई दूसरी रेखा प्रतिच्छेद करे, या तो हम ये बोल सकते हैं कि किसी सरल रेखा के एक ही ओर बनने वाले कोण का योग होता है कितना, 180 अंश होता है। मतलब इस कोण का मान भी कितना होगा, 180 अंश होगा पूरा। तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ x प्लस वाई इस पूरे का योग हो जाएगा कितना, 180 अंश। तो हम ये बोल सकते हैं x degree plus y degree इस पूरे की वैल्यू हो जाएगी कितनी, 180 डिग्री। और यहाँ पर अगर हम बात करें यार तो y का मान दे रखा है, y सॉरी x का मान दे रखा है कितना, 75 degree plus y degree equal to 180 degree. 75 plus का है, पक्षांतर करेंगे तो क्या में जाएगा, माइनस में। तो यार y degree बराबर से 180 डिग्री माइनस 75 डिग्री। जब यार 180 में से आप 75 घटाओगे तो बचेगा कितना, 105 डिग्री। तो यहाँ पर जो y का मान आया वो कितना आ गया, 105 डिग्री आ गया। ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। I hope आप चीजें समझ रहे होंगे और थोड़ा सी अगर प्रॉब्लम हो रही हो तो एक बार और देख लीजिए और बेटर रहेगा। तो अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number third. Question number third कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। सपोज आपको एक ये रेखा दे रखी है, ठीक है, ये एक रेखा हो जाएगी और इस रेखा के इधर अगर हम देखें तो एक ये सेकंड पॉइंट हो जाएगा इधर, और यहाँ से एक रेखा और हो जाएगी इस कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और यहाँ अगर हम एंगल की बात करें तो इसे मान लेते हैं x, मतलब जो दे रखा है आपको ये सारी चीजें दे रखी है, ये है x degree, इसको हम मान लेते हैं 30 डिग्री दे रखा है और ये आपको दे रखा है 50 डिग्री, ठीक है। और x की वैल्यू निकालनी है, मतलब रेखा इधर इधर ये बढ़ती हुई रहेगी। तो यार कुछ इस प्रकार से डायग्राम दे रखा है और यहाँ पर x degree की वैल्यू निकालनी है। अभी हमने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा उसके अनुसार रेखा के एक ही ओर बनने वाले कोणों का योग होता है कितना, 180 अंश। तो हम यहाँ ये बोल सकते हैं कि यार x degree plus 30 degree plus 50 degree, इन सभी का जो टोटल होगा वो कितना होगा, 180 डिग्री। तो यार इन सब का टोटल 180 डिग्री होगा, तो इन दोनों को अगर आप जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 80 डिग्री प्लस कितना हो जाएगा x degree, बराबर से कितना 180 डिग्री। यार प्लस की वैल्यू जब इधर जाएगी तो काय में जाएगी, माइनस में, तो प्लस की वैल्यू काय में जाएगी, माइनस में। तो हम ये बोल सकते हैं कि x degree बराबर से 180 डिग्री माइनस 80 डिग्री हो जाएगा, और 180 में से जब 80 घटा रहे होंगे तो बचेगा कितना, 100 डिग्री बचेगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि x का मान कितना हो जाएगा, 100 डिग्री। तो x की वैल्यू पूछी ही थी और x का मान आ कितना गया तो 100 डिग्री। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 100। आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड कुछ इस प्रकार हो जाएगा। सपोज आपको एक ये रेखा दे रखी है, ठीक है, और इस रेखा के इस ओर, ठीक है, यहाँ पे एक और दूसरी रेखा ये दी हुई है, और उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर दो चीजें और दे रखी है आपको। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, ये एक सरल रेखा हो जाएगी ए बी, इस पॉइंट का नाम सी और इस पॉइंट का नाम ए है, और इस एंगल की अगर हम बात करें तो ये एंगल दे रखा है टू एक्स प्लस आठ, ठीक है, टू एक्स प्लस एट, तो ये हो जाएगा two x plus eight degree. उसके बाद अगर हम इस वाले एंगल की बात करें तो ये वाला एंगल दे रखा है फाइव एक्स माइनस थ्री, ठीक है, ये वाला एंगल दे रखा है five x minus three degree. और यहाँ आपसे पूछा है कि यार आप x की वैल्यू बता दो, ठीक है, x degree equal to question mark, x का क्या मान होगा यहाँ पर, ठीक है, ये पाँच एक्स माइनस थ्री है। तो यार हमने अभी जो कॉन्सेप्ट पढ़ा इसी के आधार पर इसे सॉल्व करेंगे तो हम जानते हैं किसी रेखा के एक ही ओर बनने वाले कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश। तो हम ये बोल सकते हैं कि यार पाँच एक्स माइनस थ्री प्लस दो एक्स प्लस आठ, इन पूरे का योग हो जाएगा कितना, 180 डिग्री, क्योंकि रेखा के एक ही ओर बनने वाले कोणों का योग 180 अंश होता है। तो ये वाला एंगल और इस एंगल दोनों का सम हो जाएगा 180 डिग्री। और आगे सॉल्व करेंगे तो पाँच एक्स और दो एक्स हो जाएगा कितना, सात एक्स, और माइनस का तीन और प्लस का पाँच है तो हो कितना जाएगा प्लस का फाइव बराबर से 180 डिग्री।
और आगे सॉल्व कर रहे होंगे तो हम ये बोल सकते हैं प्लस का फाइव काय में चला जाएगा माइनस में, तो यार 180 डिग्री माइनस फाइव डिग्री, इधर कितना हो जाएगा सेवन डिग्री, तो सेवन डिग्री इक्वल टू हो जाएगा, जब 180 में से फाइव माइनस करोगे तो 175 डिग्री बच रहा होगा, 175 डिग्री बच रहा होगा। तो हम ये बोल सकते हैं यार अब ये सेवन का में x के साथ मल्टीप्लाई में, तो x बराबर से 175 डिग्री डिवाइडेड बाय सेवन degree, जब सात से भाग दे रहे होंगे तो यार सात दूनी चौदह, ठीक है, और बचे सात एकम सात, सात दूनी चौदह, बचा कितना तीन, तो सत्ता पन्ना पैंतीस, तो कितना आ जाएगा पच्चीस डिग्री। तो हम ये बोल सकते हैं यार x की वैल्यू पूछी थी और x का मान आ रहा होगा 25 डिग्री। I hope सारी चीजें आपको समझ में आ रही होगी और आप इंजॉय भी कर रहे होंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कुछ इस प्रकार आपको दिया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन में जो दे रखा है वो ये है कि एक ये सरल रेखा है और एक ये कोई दूसरी रेखा जो इसको इस प्रकार से हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर इस पॉइंट का नाम ए दिया है, इस पॉइंट का नाम बी और इस पॉइंट का नाम सी है। आगे बात करें तो ये वाला जो एंगल है ये वाई डिग्री है और ये वाला जो एंगल है वो आपको दे रखा है एक्स डिग्री। यहाँ पर एक चीज और दे रखी है कि यार x minus y equal to eighty degree दिया हुआ है, ठीक है, और आपको x और y दोनों की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो ये क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है वो कुछ इस प्रकार से कि सरल रेखा यहाँ पर AC है और एक रेखा B है, ठीक है, x degree और y degree दोनों है और x minus Y बराबर से एटी डिग्री है, तो x का और y का मान ज्ञात कीजिए। तो यार अगर हम इसे ध्यान से देखें तो हम इतना जानते हैं कि किसी रेखा के एक ही ओर बनने वाले कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि x और y का जो सम होगा वो कितना होगा, 180 डिग्री। तो यार x plus Y का जो टोटल सम होगा 180 डिग्री होगा। यार इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान ले जो दिया है उसको, और जो हमने लाया है यार x plus Y का मान, इसको इक्वेशन नंबर सेकेंड। जब आप टेंथ में आपने इतना पढ़ा होगा, जब इक्वेट करेंगे मतलब इसे सॉल्व करेंगे तो देखो y से y हो जाएगा कैंसिल आउट, x और x कितना हो जाएगा टू एक्स बराबर से अस्सी और एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा तो दो सौ साठ हो जाएगा, ठीक है। गुणे का दो इधर जाएगा तो बटे में, तो दो से काटेंगे तो हम ये बोल देंगे ये आ जाएगा कितना 130 डिग्री। तो जो x का मान आ जाएगा कितना 130 डिग्री आ जाएगा। यार x का मान तो हमारे पास आ चुका है। अब बात रही y के मान की, तो यार इसी वाली इक्वेशन को हम फिर से उठाए तो यहाँ दिया था x minus Y बराबर से 80 डिग्री दिया था, तो यार x का मान हमारे पास आ गया कितना 130 degree minus y equal to eighty degree हो जाएगा, और हम इतना जानते हैं ये 80 डिग्री इधर आएगा तो y का आएगा माइनस का, तो 130 degree minus 80 degree equal to कितना हो जाएगा y, और 130 में से जब 80 माइनस करोगे तो बचेगा कितना 50 डिग्री बराबर से y। तो x और y का मान पूछा तो y का मान कितना हो जाएगा 50 डिग्री, ठीक है। I hope आप सारी चीजें समझ रहे होंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। सपोज दो रेखा दे रखी है इस प्रकार से, ये पहली रेखा और ये दूसरी रेखा। पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर आपको दे रखा है ये point A, point B, point C और पॉइंट डी। ये वाला एंगल आपको दे रखा है 50 डिग्री, ठीक है, 50 डिग्री मतलब एंगल, इस पॉइंट का नाम मान लेते हैं ओ। तो आपको दिया है ए ओ डी, ठीक है, सॉरी ए ओ डी बराबर से 50 डिग्री, और वैल्यू जो आपसे पूछी है वो पूछी है एंगल ए ओ बी का मान पूछा है क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो पहले वीडियो पोस्ट करके खुद से कोशिश करें कि सॉल्व करें, तो आपने कोशिश की होगी, ठीक है। तो हम इतना जानते हैं यार, मैंने एक चीज़ आपको बताई कि रेखा के एक ही ओर बनने वाले कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। यदि यार मैं इसको ऐसा कुछ बढ़ा लूँ तो ये बोल सकता हूँ कि ये जो रेखा है आपके पास, ये वाली रेखा कौन सी, डी से लेकर बी तक की, क्या ये भी एक सरल रेखा और इसके ये एक ही ओर जो आपको पिंक कलर का दिख रहा होगा इसका भी योग कितना हो जाएगा 50 और इसका योग कितना हो जाएगा 180। तो यार इसका मान अगर 50 है तो डेफिनेटली इसका मान कितना होगा 130 डिग्री। तो हम ये बोल सकते हैं यार ये 130 डिग्री हो जाएगा, इन दोनों का योग हो कितना जा रहा है 180 अंश। तो हमसे पूछा था कि ए ओ बी का मान कितना होगा, तो ए ओ बी का मान आ रहा है कितना 130 डिग्री, तो यही हो जाएगा आपका आंसर। इतना बेसिक सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा कि आपको दो सरल रेखाएं दे रखी है, ठीक है, मतलब क्वेश्चन नंबर जो भी हो, तो एक ये पहली सरल रेखा और ये एक दूसरी सरल रेखा, तो दो सरल रेखा दे रखी है आपको, और इस सरल रेखा को हम ये बोल सकते हैं कोई तीसरी प्रतिच्छेदी एक रेखा प्रतिच्छेद करती हुई जा रही है। तो इस प्रकार से दे रखा है इसको L1, ये L2 और ये जो रेखा है वो L3 दे रखी है। यदि हम इसमें बात करें तो आपको दो तीन चीजें और दे रखी है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपको ये दे रखा है एक्स डिग्री, ये वाला एंगल एक्स डिग्री दे रखा है और ये वाला दे रखा है 60 डिग्री, ठीक है, कितना 60 डिग्री। और आपसे यहाँ पूछा है कि find the value of x, x का मान कितना होगा, ठीक है, एक्स की वैल्यू यहाँ से दे रखी होगी। I hope आप क्वेश्चन तो समझ ही गए होंगे क्या दिया है और क्या आपको निकालना है। तो यदि आपको कॉन्सेप्ट याद होगा, पिछले लेक्चर अच्छे से याद होंगे तो अब तक आंसर आ चुका होगा। तो हमने कुछ ऐसा कुछ पढ़ा था कि यार दो रेखा जब एक दूसरे के समांतर हो और कोई तीसरी रेखा उसे प्रतिच्छेद कर रही हो, तो यहाँ पर जो ये कोण बन रहे हैं इन्हें हम कहते हैं एकांतर कोण, ठीक है। ये वाला कोण और ये वाले कोण को हम बोलते हैं एकांतर कोण, जहां पर ऐसी जेड की कंडीशन बने, ठीक है, जहां जिगजैग बने ये होते हैं एकांतर कोण, और एकांतर कोण हमेशा और हमेशा आपस में क्या होते हैं बराबर, मतलब जब भी इस प्रकार की कंडीशन बने तो ये कोण और ये कोण बराबर होते हैं। तो हम यहाँ देखेंगे यार कि ये वाला एंगल आपका बन कितना रहा है, ये वाला एंगल अगर हम यहाँ देखें तो ये देखिए एकांतर कोण की कंडीशन बन रही है यहाँ पर, तो ये 60 डिग्री का है तो ये एक्स का मान भी कितना डिग्री होगा 60 डिग्री, किस कंडीशन के अनुसार, तो एकांतर कोण के अनुसार, तो एक्स की वैल्यू होगी 60 डिग्री। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा कि आपको दो चीजें यहाँ पे दी हुई है, ठीक है, दो चीजें दी हुई है मतलब एक दो सरल रेखा हो जाएगी, ये पहली, और एक और रेखा हो जाएगी ये दूसरी सरल रेखा, और तीसरी सरल रेखा इसे प्रतिच्छेद करती हुई जा रही है। तो यार दो सरल रेखा हो गई ये वाली, ठीक है, इसको हम नाम दे देते हैं L1, ये L2 और ये L3, जो कि इन दोनों को प्रतिच्छेद कर रही है। L1 और L2 समांतर है, यहाँ पर हम ये भी बोल सकते हैं यार कि L1 समांतर है L2 के। अब यहाँ पर आपको दिया है कि ये वाला जो एंगल की बात करें तो ये एंगल दे रखा है हमें 40 डिग्री, ये वाला दे रखा है x degree और ये वाला भी दे रखा है x degree, ठीक है, सॉरी ये वाला हमें दे रखा है y degree. अब ये वाला y degree दे रखा है तो यहाँ पूछा है कि यार y degree का मान कितना होगा। तो यार अब भी पिछला क्वेश्चन यदि आप समझोगे तो इस क्वेश्चन का आंसर आ चुका होगा। तो आप समझिए मैंने दो चीजें सिखाई थी, यदि दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद करे तो आमने सामने के कोण बराबर होते हैं किससे, शीर्षाभिमुख कोण से, मतलब दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है। ये वाला अगर 40 डिग्री का है, इसका मतलब ये वाला कोण भी कितने डिग्री का होगा, 40 डिग्री का होगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट I hope आप याद आ चुका होगा। तो अगर हम यहाँ देखें तो यार ये रेखा देखो, यहाँ पर देखें तो ये दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है और दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है। इन अ सेंस ये आमने सामने के जो एंगल होंगे वो बराबर होंगे। तो x का माना जाएगा कितना, जब ये वाला अगर 40 डिग्री है तो ये भी कितना होगा, 40 डिग्री। जब ये 40 डिग्री है तो क्या यहाँ जिगजैग की कंडीशन बन रही है, यहाँ दिया है हमारे पास x और यहाँ दिया है कितना, y। तो यार x की वैल्यू जब 40 डिग्री है तो y की वैल्यू भी कितनी होगी, 40 डिग्री, और y का ही मान पूछा था तो आंसर कितना हो जाएगा, 40 डिग्री, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन होगा, क्योंकि लेक्चर ज़्यादा बड़ा भी हो तो भी प्रॉब्लम है, यदि आपकी डिमांड हो तो जरूर बड़ा कर देंगे, बट अभी तो इतना ही रहेगा, ठीक है। तो यार अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दे रखा है कि सपोज मान लो दो रेखा है, ठीक है, दो रेखा दे रखी है, ये पहली और ये दूसरी रेखा, और ये दोनों रेखा कुछ इस प्रकार होगी। इस पॉइंट का नाम दे रखा है यहाँ पर ए, बी, सी और डी, ठीक है। ए बी सी डी ये दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है और ये वाला जो एंगल दे रखा है वो 62 डिग्री दे रखा है, ये वाला एक्स डिग्री हो जाएगा, ठीक है, ये एक्स डिग्री और ये वाला वाई डिग्री हो जाएगा। और वैल्यू आपसे यहाँ पूछी कि यार एक्स माइनस वाई का मान कितना होगा, ठीक है। दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है कुछ इस प्रकार से, और यहाँ आपसे पूछा है कि एक्स माइनस वाई की वैल्यू कितनी होगी। तो जितना हमने पढ़ा यार उसके अनुसार ये आमने सामने के कोण होते हैं बराबर, ठीक है, ये आमने सामने के कोण क्या होते हैं बराबर, मतलब यार इसका मान बासठ है तो y की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, बासठ डिग्री हो जाएगी, 62। तो यार हमसे पूछा है कि यार x minus Y बराबर से कितना होगा, तो x की वैल्यू तो सॉरी y की वैल्यू आ गई कितनी, 62 डिग्री।
Y की वैल्यू 62 डिग्री हो गई, तो ये तो आ जाएगा 62 डिग्री। और x की वैल्यू निकालनी है तो हम देखेंगे यार ये रेखा एक सीधी रेखा और सीधी रेखा के एक ही ओर बने कोण का मान कितना होता है, 180 अंश होता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि 62 degree plus x degree equal to कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। और 60 डिग्री, 62 डिग्री प्लस का काय में जाएगा, माइनस में, तो x degree बराबर से 180 डिग्री माइनस 62 डिग्री। जब 10 में से आठ घट दो घटाओगे तो बचेगा 8 और 7 में से 1, मतलब ये बन जाएगा x का मान जो आ रहा होगा वो आ रहा होगा कितना, 118 डिग्री। तो यार जो हमसे पूछा है कि x minus Y का मान बताओ, कि x minus Y की वैल्यू बताओ, तो x का मान है 118 डिग्री और y की वैल्यू कितनी, 62 डिग्री। 8 में से जब 2 घटाएंगे तो बचेगा 6 और 11 में से जब 6 घटाएंगे तो बचेगा 5। तो उसने पूछा था कि x minus Y का मान बताओ, तो आएगा कितना, 56 डिग्री। तो यार आज के लेक्चर में इतना ही, अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी। सबसे पहले ये हम बता दें कि जो लोग फर्स्ट टाइम इस लेक्चर को देख रहे हैं या फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आ रहे हैं तो आप चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। और एक चीज़ और कि यदि आपको चैनल में ये लेक्चर में ऐसा कुछ लग रहा है कुछ कमी छूट जा रही है तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, सारी चीज़ें पूरी होगी, ठीक है। या तो वीडियो की लेंथ बढ़ानी हो, नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ाने हो, जैसा भी हो। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन कुछ ज़्यादा सरल हो रहा है तो टफ क्वेश्चन ले लेते हैं, मतलब जो हमारे एग्जाम प्रीवियस ईयर पेपर में आए हम वही क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। तो कोशिश करिए कि जो चीज़ें आपको ऐसा लगता है कि इस लेक्चर में सुधार होना चाहिए जिससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो सके, तो आप बिल्कुल सजेशन हमें कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि एक अच्छा लेक्चर भी बनेगा और आप लोगों को सबसे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा भी होगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।